नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने परिवार AK GS Research Centre में। मित्रों, जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा होगा, UP lekhpal भर्ती में एक बड़ा खुलासा हुआ है कि जो आपके रिट्स हैं वो आपके टीचरों के द्वारा डाली जा रही हैं। वहीं पर बहुत सारे बच्चे ये कह रहे थे कि सर हमारा जो पीईटी का स्कोर कार्ड है वो नहीं है तो डीवी में हमको परेशानी आएगी या फिर नहीं आएगी, तो उससे रिलेटेड बच्चों को थोड़ा फायदा मिलने वाला है। वहीं पर आपका रिजल्ट कब निकल सकता है और दोस्तों और भी UP lekhpal से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो आप इस वीडियो में जानने वाले हो, इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है। लेकिन अगर अभी तक आपने अपने इस परिवार को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आगे भी आपको विभिन्न भर्तियों से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण अपडेट होते हैं वो आपको समय-समय पर मिलते रहें। मित्रों, जैसा कि मैं आपको बता दूँ, UP lekhpal vacancy में आपको पता है कि जो टीचर्स आपके बच्चों को पढ़ा रहे हैं उन्होंने कुछ बच्चों के फायदे के लिए रेट डाली है, ये तो आपको पहले से पता है। लेकिन दोस्तों एक बड़ा खुलासा सामने आ रहा है, जैसा कि इंफॉर्मेशन मिल रही है, आप लोग AK GS Research Centre के द्वारा जो आपकी पिछली लेटेस्ट वीडियो डाली गई है उसके कमेंट्स बॉक्स में भी पढ़ सकते हैं। बहुत सारे टीचर कमेंट्स कर रहे हैं कि अगर 11 अप्रैल को यहाँ पर सुनवाई समाप्त होती है तो हम 12 अप्रैल को नई डेट डाल देंगे। तो मेरी उन टीचरों से उम-, निवेदन है, अपील है, कृपया करके बच्चों के भविष्य से ना खेलें। आप बच्चों के गुरुजी हैं, भगवान मानते हैं बच्चे आपको, तो कृपया करके उनके भविष्य के बारे में सोचते हुए आगे रिट ना डालें, क्योंकि अगर आप आगे रिट डालेंगे तो बच्चे ये जो भर्ती का भविष्य है ये खराब होता हुआ दिख रहा है। पहले से ही भर्ती 8-9 महीने लेट हो चुकी है और अगर आप अभी और रिट डालेंगे तो निश्चित ही यह भर्ती पूरी नहीं हो पाएगी। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, भर्ती को पूरी होने दें, वरना भर्ती लटक जाएगी। अपने थोड़े से फायदे के लिए किसी के जीवन के साथ खिलवाड़ ना करें। अगर आप सच में अगर बच्चों के लिए यहाँ पर सोचते हैं, अगर सच में ही आप एक टीचर हैं, एक अध्यापक हैं, तो कृपया करके ब-, बच्चों के भविष्य के बारे में सोचते हुए भर्ती को केस से अलग होने दें और 11 अप्रैल को भर्ती को कोर्ट से अलग होने दें, जिससे कि रिजल्ट निकल सके। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जिन बच्चों के पास पीईटी का स्कोर कार्ड किसी कारणवश यहाँ पर नष्ट हो गया है, मिल नहीं रहा है, तो वह बच्चे परेशान ना हो, वहाँ पर उनको यहाँ पर थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल सकता है, क्योंकि आपको पता है, यूपी ट्रिपल एस सी आयोग को भी पता है, UP lekhpal का जो मेंस का जो एग्जाम था वही बच्चे देने गए थे जो आपका पीईटी का स्कोर कार्ड आप यहाँ पर जो स्कोर था उसको आपने कट किया था, उसको आपने टच किया था। तो दोस्तों यहाँ पर आपको चिंतित होने की जरूरत नहीं है। अगर किसी कारणवश आपको यूपी पीईटी 2021 का स्कोर कार्ड भी नहीं मिल रहा है तो भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई भी यहाँ पर परेशानी नहीं आने वाली है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने UP lekhpal का एडमिट कार्ड तब ही जारी किया था जब आप जो स्कोर कार्ड था पीईटी का, उसका जो एक क्राइटेरिया था, जो एक कट ऑफ थी, उसको आपने पार कर लिया था। इसलिए निश्चिंत रहें, किसी भी तरह की चिंतित किसी भी तरह की चिंता में ना आए। लेकिन अगर आपके पास पीईटी का स्कोर कार्ड है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है और किसी कारणवश मिल भी नहीं रहा है तो चिंतित होने की कोई जरूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं रिजल्ट पर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पर जो टीचर्स आपके रिट डाल रहे हैं, अगर वह यहाँ पर थोड़े से सुधर जाएं तो शायद आपका जो रिजल्ट है वो आपको अप्रैल के महीने में ही देखने को मिल सकता है। देखिए मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, किसी को बुरा मानने की बात नहीं है। मैं अपील कर रहा हूं इन टीचरों से कि कृपया करके अपने रिटों को यहाँ पर आगे ना बढ़ाएं, जिससे बच्चों के जीवन से खिलवाड़ ना हो। और दोस्तों उज्ज्वला वाले प्रश्न को लेकर चिंतित ना हो, वहां में उसमें लगता है कि सभी को फुल मार्क्स मिलेगा और आपको जो मेन निर्णय है, जो कोर्ट का ऑर्डर है, वो 11 अप्रैल को पता चल जाएगा। तो दोस्तों यही आपका UP lekhpal vacancy से संबंधित अपडेट था। उम्मीद है आपको अपडेट पसंद आया होगा। अगर आपके मन में और भी कोई डाउट है UP lekhpal vacancy से संबंधित तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपने इस परिवार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आगे भी आपको जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिल सकती है। तो दोस्तों मिलेंगे ऐसी ही एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।